Hello friends, how are you? I am Ankit Pandey and welcome to my YouTube channel. तो आज जिस मेडिसिन को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे वो है ARSENICUM ALBUM, जो कि इस वक्त बहुत ज़्यादा यूज़ की जा रही है। इसलिए आज मैं आपको इसके mental symptoms, constitution and physical generals के बारे में बताऊंगा, विथ डायग्राम एक्सप्लेन करूंगा, जिससे आपको इस मेडिसिन को समझ कर याद रखने में आसानी होगी और इजीली आप इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब भी कर सकेंगे। मगर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि इसी तरह के और भी वीडियो आपको मिल सकें। सो, आइए शुरू करते हैं हम अपनी मेडिसिन ARSENICUM ALBUM। तो फ्रेंड्स, ARSENICUM ALBUM का जो कॉमन नेम है वो है white oxide of arsenic and इसके जो प्रूवर हैं वह खुद डॉक्टर हनीमैन सर हैं और इसका जो केमिकल फार्मूला है वो है ए एस टू ओ थ्री। अब हम constitution की बात करें तो उसमें पहला पॉइंट आता है फिजिकल मेकअप, मतलब ये पेशेंट कैसे दिखते हैं। The patient is lean, thin and debilitated, मतलब ये पेशेंट बहुत ज़्यादा दुबले पतले और कमज़ोर दिखते हैं। टेम्परामेंट मतलब स्वभाव की बात करें तो वेरी फास्टिडियस होते हैं, मतलब इन्हें साफ सफाई बहुत ज़्यादा पसंद है। Wants everything neat, clean and in order, मतलब इन्हें हर चीज़ साफ सुथरा और एक ऑर्डर में पसंद है। वो अपने हर सामान को एक ऑर्डर में रखते हैं, कभी भी फैला कर नहीं रखते। थर्मल की बात करें तो ये चिली पेशेंट होते हैं। और थर्स्ट की बात करें तो great thirst for cold water, drink often but a little at a time, मतलब इन्हें ठंडे पानी पीने की तीव्र इच्छा होती है, बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, बट एक टाइम पर बहुत कम पानी पी पाते हैं, सिप सिप करके पानी पीते हैं ये, क्योंकि इन्हें, अ, बहुत ज़्यादा पानी पीने से वॉमिटिंग हो सकती है, नोजिया जैसी फीलिंग भी हो सकती है। ओके, अ, मियाज्म की बात करें तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ सोरा, साइकोसिस और सिफिलिस होते हैं, मतलब इन तीनों मियाज्म के कॉम्बिनेशन होते हैं। तो अब हम गाइडिंग सिम्टम्स की बात करें तो उसमें जो पहला पॉइंट है वो ये है कि आर्सेनिक के पेशेंट को हमेशा ग्रेट फियर ऑफ डेथ होता है। उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें कोई भी बीमारी हो जाएगी तो वो बचेंगे नहीं। ओके, अ, उनको जो डिजीज़ होगी वो फैटल है और इनक्यूरेबल है। ओके, और वो जो मेडिसिन ले रहे हैं वो यूजलेस है, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो arsenic patient has great fear of death, think that he is incurable, the disease is fatal and it is useless to take medicine. Next point ये है कि वो मेंटली रेस्टलेस होते हैं और बट फिजिकली टू वीक होते हैं, मतलब उनमें मेंटली बेचैनी बहुत ज़्यादा होती है और फिजिकली टू वीक का मतलब ये है कि उन्हें चलना फिरना ज़्यादा पसंद नहीं है, वो एक जगह बैठना ज़्यादा पसंद करते हैं। यहाँ पर हम टायो ऑफ रेस्टलेसनेस भी देख लेते हैं। इसमें आर्सेनिक, एकोनाइट और रस्टॉक्स आता है, जिसमें आर्सेनिक और एकोनाइट में मेंटली रेस्टलेसनेस होता है और रस्टॉक्स में फिजिकल रेस्टलेसनेस होता है, मतलब ये इनको चलना फिरना बहुत पसंद है। ये बीमारी अवस्था में भी एक जगह बैठने, बैठे हुए आप नहीं पाएंगे। नेक्स्ट जो पॉइंट है कि आर्सेनिक पेशेंट में बर्निंग पेन होता है और उसमें जो रिलीव है वो हीट के द्वारा होता है, एक्सेप्ट इन हेड। ओके, इसके लिए डॉक्टर केंट ने कहा है आर्सेनिक पेशेंट में कि the patient wants to keep his body in a hot room but head in refrigerator, मतलब जो आर्सेनिक का पेशेंट है वो अपने बॉडी को एक हॉट रूम में रखना पसंद करता है बट अपने हेड को एक रेफ्रिजरेटर में रखना पसंद करेगा, उससे इसको आराम मिलेगा। ओके, नेक्स्ट जो पॉइंट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो आपको याद रखना चाहिए कि great prostration with rapid sinking of the vital force fainting. मतलब ग्रेट प्रोस्ट्रेशन का मतलब है कि वो इतना ज़्यादा उनमें थकान होता है, इतना ज़्यादा कमजोरी होता है कि उससे वो बेहोश भी हो सकते हैं। इस तरह के कंप्लेंट्स आपको आर्सेनिक के पेशेंट में मिलेगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है कि जो आर्सेनिक का पेशेंट है उसे खाने की स्मेल पसंद नहीं होती है, यहाँ तक कि उसे खाना देखना भी पसंद नहीं है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो आपको पता होना चाहिए कि सिम्टम्स जनरली वर्स फ्रॉम एक से दो पीएम और बारह से दो एएम, मतलब उसकी जो कंप्लेंट्स है वो एक से दो पीएम और बारह से दो एएम के बीच में एग्रावेट होती है। उसकी जो कंप्लेंट्स है वो एनुअली रिटर्न होती है। Okay, excessive exhaustion from least exertion, मतलब थोड़े से वर्क से ही, मतलब थोड़ा सा ही काम करने से वो बहुत ज़्यादा थक जाता है। ओके, अब हम आर्सेनिक के पेशेंट के मेंटल जनरल्स के बारे में बात करें तो जो पेशेंट होते हैं वो बहुत ज़्यादा डिप्रेस होते हैं, डिस्पेयरिंग होंगे, मतलब बहुत ज़्यादा निराश होते हैं और मेलेंकोलिक, मतलब बहुत ही ज़्यादा अंदर ही अंदर मेंटली दुख होता है उन्हें। एनजीएस हो सकते हैं, फियरफुल हो सकते हैं और रेस्टलेस हो सकते हैं। एनजीएस का मतलब बहुत ज़्यादा किसी चीज़ की चिंता करते हैं और फियरफुल का मतलब जैसे फियर ऑफ डेथ आपको बताया था, इस तरह की इनके अंदर डर होता है। रेस्टलेस का मतलब यह है कि मेंटली बेचैन होते हैं, ये हमेशा उलझन सी इनको बनी रहती है। इन सब चीज़ों की वजह से बहुत ज़्यादा इरिटेबल हो जाते हैं और छोटी-छोटी बातों को लेकर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं और ईजिली वैक्स्ड हो सकते हैं, मतलब ईजिली किसी से झगड़ सकते हैं। Attack of anxiety at night, dry out of bed, मतलब रात में उन्हें एंजाइटी का अटैक होता है, मतलब बहुत ज़्यादा एंजाइटी होती है उन्हें रात में, जिसकी वजह से वो सोते सोते उठ जाते हैं बिस्तर से। Teething children are pale, weak, fretful and want to be carried rapidly, मतलब जो टीथिंग चिल्ड्रन होते हैं आर्सेनिक के, वो बहुत ज़्यादा पेल होते हैं, बहुत ज़्यादा वीक दिखते हैं और फ्रेटफुल का मतलब बहुत ज़्यादा इरिटेबल होते हैं, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़े होते हैं और वो हमेशा चाहते हैं कि कोई उन्हें गोद में लिया रहे। तो ये होता है आर्सेनिक के पेशेंट का मेंटल जर्नल्स। अब हम आर्सेनिक के पेशेंट के हेडेक के बारे में देखेंगे कि किस तरह के हेडेक में आर्सेनिक दी जाती है। तो इनका जो कॉज होता है हेडेक का, जैसे ये चिली पेशेंट हैं तो एक्सपोजर टू कोल्ड से इनको हेडेक हो सकता है, ईटिंग आइसक्रीम से हेडेक हो सकता है, लॉस ऑफ वाइटल फ्लूइड से हो सकता है और एब्यूज ऑफ अल्कोहल, मतलब अल्कोहल से, अल्कोहल पीने से इन्हें हेडेक हो सकता है। ओके, और लोकेशन की बात करें तो मतलब ये कहाँ कहाँ पर हेड में हेडेक हो सकता है, तो periodical headache in all parts, मतलब हेड के किसी भी पार्ट में हेडेक हो सकता है और ये पीरियोडिकल होता है, मतलब बार बार होता है। कैरेक्टर ऑफ पेन की बात करें तो पेन किस तरह का होता है, थ्रॉम्बिंग एंड बर्निंग पेन। और ये एग्रावेटेड मतलब इसमें दिक्कतें किस चीज़ से बढ़ती हैं, लाइट से दिक्कत होती है, मतलब इन्हें चमक धमक पसंद नहीं है ज़्यादा, मोशन से दिक्कत होता है और from one to three P M, मतलब रात में एक से तीन बजे तक इनका हेडेक बढ़ सकता है। और जो रिलीव्ड है वह है कोल्ड एप्लीकेशन। देखिए केंट सर ने बताया था कि जो हेडेक है वो ऐसा लगता है कि उन्हें उनका हेड रेफ्रिजरेटर में रख दें, उससे उनको आराम मिलता है, तो इसलिए इन्हें कोल्ड एप्लीकेशन से आराम मिलता है। और लाइट में प्रॉब्लम थी तो इन डार्क में उन्हें रिलीफ मिलेगा। ओके, तो अब हम बात करेंगे आर्सेनिक के पेशेंट के जीआईटी कंप्लेंट्स के बारे में, मतलब गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिस्टम में जो कंप्लेंट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो उसमें पहला पॉइंट है वो है burning thirst without special desire to drink. मतलब जो आर्सेनिक के पेशेंट होते हैं, मैंने आपको बताया था कि वो बहुत ज़्यादा थर्स्टी होते हैं और उनको मन करता है कि वो चिल्ड वाटर पिएँ, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी पिएँ। तो जब भी वो ज़्यादा पानी पी लेते हैं तो उससे उनको वॉमिटिंग हो जाती है। तो इसलिए without special desire to drink हमेशा होता है, मतलब कुछ पीने का मन नहीं करता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि lies like a stone in stomach, मतलब उन्हें ऐसा फील होता है कि उनके स्टमक में स्टोन जैसा कुछ रखा हुआ है, ऐसा कंप्लेंट्स आपको बताएगा आर्सेनिक का पेशेंट। इसके अलावा उनके मुंह का मज़ा खराब होता है हमेशा, इस वजह से उन्हें खाने का टेस्ट नहीं आता, यहाँ तक कि खाने की स्मेल उनको पसंद नहीं है और खाना देखना भी पसंद नहीं है। ये चिली पेशेंट होते हैं, इसलिए इन्हें cold fruits, ice cream, ice water, alcoholic drinks, इन सब चीज़ों से गैस्ट्रिक प्रॉब्लम बढ़ जाती है, जैसे gastric derangement after cold fruits, ice cream, ice water and alcoholic drinks. Okay, और हमेशा इन्हें ईटिंग और ड्रिंकिंग के बाद डायरिया होता है, डायरिया आफ्टर ईटिंग और ड्रिंकिंग। अगर आर्सेनिक के पेशेंट में हेमरॉइड्स की कंप्लेन हुई तो इसमें जो पेन होता है वो स्टिचिंग पेन होता है और पेन हमेशा वॉकिंग और सिटिंग के टाइम होता है, नॉट एट स्टूल, मतलब स्टूल के टाइम पेन नहीं होता है। ओके, ये था इनके गैस्ट्रिक कंप्लेन। अब हम आर्सेनिक के पेशेंट के रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करेंगे। उसमें अस्थमैटिक कंप्लेन सबसे ज़्यादा होता है, मतलब अस्थमा की प्रॉब्लम होती है इनमें, और जो अस्थमा है वो एग्रावेट बाई सप्रेस्ड इरप्शंस, मतलब स्किन में कोई इरप्शन हुआ उसको हमने कोई क्रीम के द्वारा सप्रेस कर दिया, उससे अस्थमैटिक कंप्लेंट्स डेवलप भी कर सकता है और एग्रावेट भी कर सकता है। ये चिली पेशेंट हैं तो इसलिए कोल्ड थिंग्स और कोल्ड फूड से इन्हें एग्रावेशन होता है अस्थमा में। He is unable to lie down for fear of suffocation, मतलब सफोकेशन के फियर की वजह से वो नीचे नहीं झुक पाते हैं। मस्ट सिट और bend forward and abduct arm for relief, मतलब वो ज़्यादातर बैठे होते हैं और आगे की ओर झुके होते हैं और अपने हाथ को अपने बॉडी से दूर रखते हैं, जिससे उन, उनको अस्थमा में रिलीफ होता है। ओके, अब हम इसके स्किन कंप्लेंट्स को देखें तो इसमें जो स्किन है वो पेल वैक्सी अर्थी कलर की हो जाती है, मतलब हल्का पीला वैक्सी मतलब मोम जैसा लेयर होता है स्किन के ऊपर और अर्थी कलर का होता है स्किन। इसके अलावा जो स्किन है वो ड्राई हो सकती है एंड स्कैली मतलब पपड़ी जैसी स्किन हो सकती है। इसको खुरचने पर हल्का सफ़ेद सफ़ेद सा निकलता है, उसी को कहते हैं स्कैली, हल्का पपड़ी जैसा। ओके, और जो पर्सपाइजेशन होता है पसीना, वो कोल्ड क्लैमी पर्सपाइजेशन होता है, मतलब हल्का ठंडा चिपचिपा पसीना होता है ऐसे। और ब्लैक वेसाइकल्स हो सकते हैं स्किन में। वेसाइकल का मतलब ये है कि छोटी छोटी पानी से भरी हुई दाने निकलते हैं और उसमें बर्निंग पेन होता है। ओके, अब हम आर्सेनिक के पेशेंट के मोडलिटीज़ के बारे में बात करेंगे तो उसमें पहला पॉइंट है एग्रावेशन, कि किन किन चीज़ों से इनकी दिक्कतें बढ़ जाती हैं। जैसे कि ये चिली पेशेंट है तो इसमें कोल्ड फ़ूड और कोल्ड ड्रिंक से इनकी जो कंप्लेंट्स हैं उसमें एग्रावेशन होता है। ये कोई भी काम करते करते जल्दी थक जाते हैं, इसलिए एग्जर्शन से इनको एग्रावेशन हो सकता है। लाइंग ऑन अफेक्टेड साइड से एग्रावेशन हो सकता है। इसके अलावा वन से टू पी और ट्वेल्व से टू ए एम के बीच में इनके जो कंप्लेंट्स हैं उसमें एग्रावेशन होता है, मतलब इनकी जो प्रॉब्लम है वो बढ़ जाती है। एमिलियोरेशन की बात करें तो इनको हीट से आराम होता है एक्सेप्ट हेड में, मतलब जो हेडेक है उसमें जो आराम है वो कोल्ड से होगा, बाकी सभी चीज़ों में आराम हीट से होगा। ये कंपनी डिज़ायर होते हैं, इसलिए इनको कंपनी से आराम होगा, किसी के मतलब किसी की संगति से आराम होता है, कोई आकर बात करे तो इन्हें बहुत एमुलेशन होता है उससे। इसके अलावा रेस्ट से एमुलेशन होता है। ओके, अब हम इसे थोड़ा डायग्राम से समझेंगे जिससे और इजी होगा इसे समझना। जैसे great fear of being alone, ये आर्सेनिक का एक पेशेंट है जिसे अकेले रहने से डर लगता है। एक्सट्रीम लव ऑफ टाइडीनेस, मतलब साफ सफाई से बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए पेड़ के एक भी पत्ते नहीं बचने दे रहा है, एक भी सूखे पत्ते नहीं बचेंगे पेड़ पर। इसके अलावा एवरीसियस बिहेवियर, मतलब ये अजीब तरह के बिहेव करते हैं, हर चीज़ को धोने लगते हैं, थोड़े कंजूस टाइप के भी होते हैं ये। They are almost always cold, मतलब बहुत चिली पेशेंट है ये। Okay, aggravation of complaints at night, night में इसकी कंप्लेंट्स बढ़ जाती है। नेक्स्ट डायग्राम में आप देखेंगे कि इसको फियर ऑफ डेथ है, मतलब इन्फेक्टेड होने से इनको डर लगता है कि इनको बहुत बड़ी डिजीज़ हो जाएगी, ठीक है, इसलिए बहुत ज़्यादा अपने आप को कवर करके रखते हैं ये, मतलब डिजीज़ से बचने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा इनको लगती है इनकी जो डिजीज़ हो गई है वो बहुत बड़ी है, कैंसर की तरह हो गई है, छोटी डिजीज़ भी। फियर ऑफ डेथ होता है इनके अंदर। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि केंट सर ने बताया है हमें कि जो आर्सेनिक के पेशेंट हैं उन, उनको पूरी बॉडी में हीट से आराम होता है, इसलिए पूरी बॉडी कवर किए रहते हैं। ये बहुत चिली पेशेंट हैं, बट जो हेड है वो उनको ऐसा लगता है कि वो रेफ्रिजरेटर में रखें, उससे उनको आराम मिलता है। इसके अलावा जो इनका डायरिया होता है वो बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव होता है और डायरिया के बाद कभी-कभी वॉमिटिंग भी हो जाता है। इन्हें ग्रेट थर्स्ट होता है ऑफ कोल्ड वाटर का, बट सिप सिप करके पानी पीते हैं। Great thirst with desire for frequent small sip. Okay, इनके स्टमक में बर्निंग पेन होता है, बट जब ये बहुत ज़्यादा पानी पी लेते हैं तो उससे वॉमिटिंग भी हो सकता है। ओके, तो फ्रेंड्स ये थी हमारी मेडिसिन ARSENICUM ALBUM, जिसे मैंने आपके लिए विथ डायग्राम एक्सप्लेन किया। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये नीचे मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएँ, और ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए। Thank you for watching and please subscribe for more interesting videos.